चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organization, special day, MCQ daily, news of the day and PYQs। और अगर आप कंटेंट लेना चाहते हैं जो कि आपके जीएस के लिए एक सिलेक्शन का कारण बने, ठीक है, जो जीएस का पोर्शन है पूरा कवर हो जाए, उसके लिए आप मेरे टेलीग्राम पे जुड़ जाना। आज aman sir wifistudy official, जिसमें आपको 1,29,000 के आसपास लमसम सब्सक्राइबर दिखे, उसी में जुड़िएगा ऑफिशियल वाले में, सो that कि आपको ये कंटेंट मिल सके। ये मैंने कंटेंट ऐसा कवर किया है कि जिसमें आप इवन upsc के एग्जाम में बैठ सकते हो, कोई भी एग्जाम की जीएस होगी, ये छः पीडीएफ दस हज़ार क्वेश्चन से कवर हो जाएगी। और इस क्वेश्चंस को कवर कर रहे हुए तो आप जितने भी जो बुक्स हैं उन सभी का कंपाइलेशन देखोगे, ठीक है। तो इसे ज़रूर यूटिलाइज़ करिए, ये अपॉर्चुनिटी आपको बाद में नहीं मिलेगी। ये मेरे टेलीग्राम पे अवेलेबल है, छः पीडीएफ कंप्लीट जी के जीएस दस हज़ार क्वेश्चन। चलिए, तो पहला करंट अफेयर वैभव स्कीम। देखिए वैभव स्कीम जो है ये हाल फिलहाल में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा एक न्यू फेलोशिप प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। इसका अगर फुल फॉर्म देखा जाए तो वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक है, ठीक है। इसमें कोलैबोरेट किया जाएगा इंडियन डिस्पोरा के साथ, जितने भी Indian diaspora science and tech से संबंधित हैं, मैथमेटिशियन है, मेडिसिन से संबंधित इंजीनियर, यानी कि स्टेम जो है उसके पार्ट हैं, ठीक है। इंडियन एकेडमिक रिसर्चर्स भी जो हैं उनको भी रिकॉग्नाइज़ किया जाएगा। बेसिकली डिस्पोरा जो हमारे भारत भारत का जो टैलेंट बाहर चला जाता है कहीं ना कहीं इंडियन ओरिजिन से, तो उसको रिकॉग्नाइज़ करने के लिए। चलिए, तो इसको पूरा जाने के पहले क्वेश्चन, इसमें से कौन सा ऐसा शासक था जो इलिटरेट था? आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो दोस्तों ये जो वैभव स्कीम है इसमें हायर एजुकेशन पे ज़्यादा फोकस किया गया। इसे department of science and technology, ministry of science and technology के अंतर्गत लॉन्च किया गया। उसके अलावा और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसमें हम इंडियन डिस्पोरा को रीच करते हैं, लाइक भारतीय प्रवासी भारतीय दिवस हो गया, 9 जनवरी को ऑब्जर्व किया जाता है, जिस दिन महात्मा गांधी जी आते हैं। ये कंट्रीब्यूशन माना जाता है कि जो प्रवासी भारतीय हमारे, उनका कंट्रीब्यूशन इंडिया की जीडीपी और इन सब में रहे, कैसे ना कैसे, किसी ना किसी तरह इन्वेस्टमेंट के रूप में। इसके अलावा नो इंडिया प्रोग्राम भी है जिसमें मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर इसे चलाता है, जिसमें डिस्पोरास के जो इंगेजमेंट है, ठीक है, इंगेजमेंट जो है वो इंक्रीज़ हो, इंडिया की जो कंटेम्प्रेरी रूट्स जो हैं उसको जाने, ठीक है, है ना। चलिए एक करंट अफेयर देखिएगा। इंडिया ने अप्रूव किया है कि India M Q nine B arm drone जो है वो खरीदेगा। कहाँ से, इसको जानते हैं अच्छे से। देखिए एम क्यू नाइन बी जो आर्म ड्रोन है ये यूएसए का है, ठीक है। और इंडिया ने, इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने इस चीज़ का अप्रूवल दिया है कि हम जो है इसे खरीदने वाले हैं, जिसका जो डील का अमाउंट होगा तीन बिलियन डॉलर के आसपास होगा। मोदी जी के द्वारा इस चीज़ को ऑलमोस्ट डन कर दिया गया है, ठीक है। बेसिकली ड्रोन है तो ऑब्वियसली सर्विलांस कैपेबिलिटीज़ को इंक्रीज़ करेगा आर्म फोर्सेस की, ठीक है। तो इसको पूरा जानते हैं, एम क्यू बी का जो एम क्यू नाइन बी के जो स्ट्रेंथ है, कैपेबिलिटीज़ है, उसको पूरा जाने के पहले क्वेश्चन देखिए। इसमें से ये जो रेट है सेंथ्रियारो, इसका अर्थ क्या है? आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा।
M Q nine B drone जो है ये वेरिएंट है एम क्यू नाइन रेपर का, ठीक है, जो बेसिकली मॉडिफाइड वर्जन है हेल फायर मिसाइल का, जो कि अमेरिका के लिए, अमेरिका की सबसे बेस्ट फायर मिसाइल्स में से एक है, जो कि काबुल में भी यूज़ की गई थी अलकायदा लीडर जो है उसको एलिमिनेट करने के लिए, है ना। एम क्यू नाइन बी जो है स्काई गार्डियन वेरिएंट भी है इसका और एक सी गार्डियन वेरिएंट भी है, दो वेरिएंट है इसके। इंडियन नेवी जो है अभी M Q nine B Sea Guardian को यूज़ कर रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी से, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा इंडियन नेवी के पास ये है, ठीक है। इसके ड्रोन की जो क्षमता है चालीस हज़ार फीट की है, ठीक है। इंडियन इंडिया की जो फोर्सेज हैं उसके लिए बेनिफिशियल रहेगा। मैक्सिमम एंड्योरेंस चालीस घंटे का है इसका, है ना। तो ये अच्छा समय जो है मिल सकता है अगर हम इसको यूज़ कर रहे हैं। तो एक और करंट फिर देखिए, देखिए ब्रिटेन की जो जैन मैरोइट हैं ये फर्स्ट फीमेल एनवॉय हैं और ये किस देश की एनवॉय बनी है, तो इस क्वेश्चन का आंसर ध्यान रखिएगा पाकिस्तान, इंडिया मत लगाइएगा, ठीक है। बेसिकली पाकिस्तान में आज तक कोई भी ब्रिटेन से फीमेल हाई कमिश्नर नहीं बने, ठीक है। तो ये पहली हैं, ठीक है, जैन मैरोइट, जो कि फर्स्ट फीमेल ब्रिटिश एनवॉय हैं इस्लामाबाद में। इससे पहले ये केनिया हाई कमिश्नर में जो थी, ठीक है, और अभी इन्होंने रिप्लेस किया डॉक्टर क्रिश्चियन टर्नर को, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा शेख अहमद नवाब अल अहमद जो हैं ये न्यू प्राइम मिनिस्टर बने किस देश के, कुवैत के। New C O M D Hindustan Unilever के रोहित जावा। चलिए एक और करंट पे देखिए, किताब है rebel against the Raj western fighter for India's freedom. इस किताब के जो ऑथर हैं इनको भी हाल फिलहाल में एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड प्राइज़ मिला है। बेसिकली ऑथर का नाम पूछा जा रहा है तो ऑथर तो बड़े फेमस है, रामचंद्र गुहा है, बहुत प्रसिद्ध हिस्टोरियन ऑथर माने जाते हैं रामचंद्र गुहा। तो इनकी जो किताब जो इतिहास पे ही लिखी गई है उसको ऊपर जो है एलिजाबेथ लॉन्ग लॉन्गफोर्ड प्राइज़ मिला है, जो कि हिस्टोरिकल बायोग्राफी 2023 के लिए मिला है, ठीक है। पाँच हज़ार पाउंड का इनाम है जो कि पाँच लाख हुआ, ठीक है, और मेमोरी भी मिला है ऑब्वियसली, है ना, ये इसका इन्हें चुना गया। उसके अलावा BBC India sports women of the year कौन बीस बाईस की बनी थी, मीराबाई चानू। कर्टिन रेजर अवार्ड जो है, ठीक है, ये किसे मिला, I N S Dronacharya को। एक करंट देखिए, very important one, Indian navy ने हाल फिलहाल में एक आउटरीच प्रोग्राम लॉन्च किया है, जूली लद्दाख। बेसिकली नाम से समझ आ रहा है कि लद्दाख इस क्वेश्चन का आंसर है, but the concept is Jole Ladakh जो है इसका मतलब है हेलो लद्दाख। इसमें इंडियन नेवी रिकॉग्नाइज करना चाहती है कि इंडिया नेवी का हिमालयस में, लोग सोचते हैं कि ये समुद्र में ही इंडियन नेवी का रोल है, बट हिमालयस के रीजन्स में भी जो है सिविल सोसाइटी मेंबर्स के रूप में इंडियन नेवी का रोल है, तो उसको दर्शाया गया। इसमें एक एक्सपीडिशन हुआ था, ठीक है, जो कि नेशनल वॉर मेमोरियल जो है लद्दाख की तरफ, क्योंकि आप सभी जानते हैं कारगिल वॉर के आसपास के एरिया जो है उसको भी रिकॉग्नाइज़ किया गया। इंडियन आर्मी ऑपरेशन सद्भावना कहाँ पे हुआ, लद्दाख में, ठीक है। उसके अलावा एक एक्सरसाइज है जो बीएसएफ ने कंडक्ट करी थी इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर में, ऑपरेशन मुक्ति के नाम से।
एक और question, PTC India financial services के नए हेड कौन बने डायरेक्टर फाइनेंस में? तो ये अभी हाल फिलहाल में जो हैं महेंद्र लोधा जो हैं ये बने हैं, ठीक है। ये पीटीसी इंडियन फाइनेंशियल सर्विसेज के नए डायरेक्टर, ठीक है। और उससे पहले इन्होंने सिडबी में भी काम किया है, राजस्थान असेट में भी काम किया है, तो प्रसिद्ध व्यक्ति हैं, तो इनका नाम याद रखें अपॉइंटमेंट में। उसके अलावा chairman petroleum and natural gas regulatory के कौन, ए के जैन, ठीक है। सीईओ पीटीएम के Bhavesh Gupta, this is important. कल एक सवाल पूछा गया था इंडियन नेशनल एसोसिएशन का, तो इस समय कौन थे हेड, तो इन्होंने एस्टेब्लिश किसने करी थी, सूरज का आंसर से आनंद मोहन जी। और आज का सवाल देखिए, आर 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 बी किसके द्वारा स्पॉन्सर किया जाता है? एक बेसिक सवाल है, आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको लगता है कि आपको सिलेक्शन लेना है, जीएस सबसे स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, और जीएस को सिर्फ और सिर्फ वीडियो से कवर करेंगे तो वो कभी कंप्लीट नहीं होगी, टेन परसेंट ही कंप्लीट होगी। आपको अगर हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करना है तो मेरा Telegram Aman sir wifi study official, जिसमें एक लाख उनतीस हज़ार प्लस सब्सक्राइबर उसमें जुड़े, और मेक श्योर करेंगे आप कंप्लीट जी के जी एस जो है कंटेंट उसको ज़रूर देखिए। ये complete G K G S is like दस हज़ार क्वेश्चन है, कंप्लीट जितना हो सकता है जीएस किसी भी एग्जाम, इवन upsc वो है आपके लिए। इससे सिलेक्शन होगा, मैं श्योरिटी दे रहा हूँ, क्योंकि इसमें छः पीडीएफ है, अलग अलग हिस्ट्री अलग, पॉलिटी अलग, ज्योग्राफी अलग, current affairs, आपको पूरी छः पीडीएफ मिल जाएगी जो कि आपके सिलेक्शन का सेल्फ स्टडी होगी। मैं समझता हूँ कि सेल्फ स्टडी से बेहतर कुछ भी नहीं हो सकता, तो वो आपको डेली बेसिस पे करनी पड़ेगी और इसी कंटेंट से करिए, बढ़िया रहेगा। बाकी सब्सक्रिप्शन के लिए अगर आप unacademy का सब्सक्रिप्शन चाहते हैं, लाइव अमन कोड से डिस्काउंट ले सकते हैं। सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks lot for watching.